कुरुंतियों के नाम पौलुस प्रेरित की दूसरी पत्री पांचमा अध्याय क्योंकि हम जानते हैं कि जब हमारा प्रत्वी पर का डेरा सरीखा घर गिराया जाएगा तो हमें परमेश्वर की ओर से स्वर्ग पर एक ऐसा भवन मिलेगा जो हाथों से बना हुआ घर नहीं पर और हम इस देरे में रहते हुए बोज से दबे कहरते रहते हैं क्योंकि हम उतारना नहीं बरन और पहिनना चाहते हैं ताकि वह जो मरनहार है जीवन में डूब जाए और जिसने हमें इसी बात के लिए तयार किया है वह परमेश्वर है जिसने हमें बयाने में आत्मा भी दिय सो हम सदा धालस बांधे रहते हैं और यह जानते हैं कि जब तक हम देह में रहते हैं तब तक प्रभू से अलग हैं क्योंकि हम रूप को देख कर नहीं पर विश्वास से चलते हैं इसलिए हम धालस बांधे रहते हैं और देह से अलग होकर प्रभू के साथ रहना और भी उत्त इस कारण हमारे मन की उमंग यह है कि चाहे साथ रहें, चाहे अलग रहें, पर हम उसे भाते रहें, क्योंकि अवश्य है कि हम सब का हाल मसीह के न्याय आसन के सामने खुल जाए, कि हर एक व्यक्ति अपने अपने भले बुरे कामों का बदला जो उसने देह के द्वारा किये हों प्रभु का भै मान कर हम लोगों को समझाते हैं और परमेश्वर पर हमारा हाल प्रगट है और मेरी आशा यह है कि तुम्हारे विवेक पर भी प्रगट हुआ होगा। तो परमेश्वर के लिए और यदी चैतन्य हैं तो तुम्हारे लिए हैं क्योंकि मसीह का प्रेम हमें विवश्च कर देता है इसलिए कि हम यह समझते हैं कि जब एक सब के लिए मरा तो सब मर गए और वह इस निमित सब के लिए मरा कि जो जीवित हैं वे आगे को अपने लिए न जीएं परन्तु उसके लिए जो उनके लिए मरा और फिर जी उठा सो अब से हम किसी को शरीर के अनुसार न समझेंगे और यदी हमने मसी को भी शरीर के अनुसार जाना था तो भी अब से उसको ऐसा नहीं जानेंगे सो यदी कोई मसी में है तो वह नई सरश्टी है पुरानी बातें बीट गई हैं देखो वे सब नई हो गई और सब बातें परमेश्वर की ओर से हैं जिसने मसी के द्वारा अपने साथ हमारा मेल मिलाप कर लिया और मेल मिलाप की सेवा हमें सौप दी है अर्थात परमेश्व परमेश्वर ने मसी में होकर अपने साथ संसार का मेल मिलाप कर लिया और उनके अपराधों का दोश उन पर नहीं लगाया और उसने मेल मिलाप का वचन हमें सौप दिया है। पाप ठहराया कि हम उसमें होकर परमेश्वर की धारमिक्ता बन जाएं।